ऑफलाइन क्लास में इंटरटेन करने के लिए कभी कभी मैं बच्चों को जोक सुना दिया करता था, लेकिन इधर लॉकडाउन है तो ऑनलाइन क्लास में मैं बच्चों को जोक सुनाता नहीं हूँ। लेकिन कुछ बच्चों का मांग आया है कि सर प्लीज़ एक चु, एक chutkula हो जाए, तो आइए एक chutkula आपके सामने हम पेश करते हैं। एक बार की बात है, एक व्यक्ति को गाज़ियाबाद जाना था। अब गाज़ियाबाद जाना था तो उन्होंने क्या किया, सुबह सवेरे तैयार होकर के अपने घर से निकल गए और अपने घर के नज़दीकी स्टेशन पर जाकर के वेट करना शुरू कर दिया। कुछ देर वेट करने के बाद उधर से एक ट्रेन आई और वो व्यक्ति क्या किया, उस ट्रेन पर चढ़ गया। ट्रेन पे चढ़ जाने के बाद कुछ दूर ट्रेन आगे बढ़ी थी तो वो व्यक्ति आसपास के सहयात्री से पूछता है कि भाई साहब ये ट्रेन गाज़ियाबाद कब पहुंचेगी? तो उस सहयात्री ने कहा, भाई साहब आप तो गलत ट्रेन पे चढ़ गए, ये ट्रेन गाज़ियाबाद में तो रुकेगी ही नहीं। तो व्यक्ति पूछता है, क्या बात करते हैं साहब, गाज़ियाबाद तो इसी डायरेक्शन में है। तो उस सहयात्री ने कहा, हाँ हाँ आपकी बात हम मानते हैं, इसी डायरेक्शन में है, लेकिन आपको ये भी पता होना चाहिए कि ये ट्रेन जिस ट्रेन में आप चढ़े हैं वो ट्रेन सुपर फास्ट है, ये ट्रेन गाज़ियाबाद में नहीं रुकेगी। अब बेचारा वो व्यक्ति परेशान, अब करे तो क्या करे, कोई ऑप्शन समझ में नहीं आ रहा था, कोई विकल्प नहीं सूझ रहा था। बेचारा पसीना से तरबतर। तभी उसके बगल में एक सहयात्री और थे, उन्होंने कहा कि देखिए परेशान होने की बात नहीं है, मैं आपको एक उपाय सुझाता हूँ। उसके जान में जान आया कि और उस उपाय को जानने के लिए बहुत अधिक उत्साहित हुआ। बोला जल्दी से बताइए कौन सा उपाय है। कहा हाँ एक उपाय तो है, यदि आप गाज़ियाबाद जाना चाहते हैं तो। कहा हाँ हाँ बिल्कुल, हमको नौ बजे गाज़ियाबाद में काम है, हमको गाज़ियाबाद में नौ बजे तक पहुंचना ही पहुंचना है। तो उस सहयात्री ने कहा हाँ ठीक नौ बजे ये ट्रेन जो है गाज़ियाबाद से क्रॉस करेगी, भले ये ट्रेन गाज़ियाबाद में रुकेगी नहीं लेकिन लेकिन गाज़ियाबाद में स्लो ज़रूर होगी। तो आप क्या कीजिएगा, हम लोग आपको डब्बे के गेट पर ला करके खड़ा कर देंगे और आप ट्रेन से जैसे ट्रेन स्लो होगी आप कूद जाइएगा, और कूदने के बाद क्या कीजिएगा, ट्रेन जिस दिशा में जा रही है उसी दिशा में दौड़ना शुरू कर दीजिए। तो उस व्यक्ति ने कहा ठीक है बिल्कुल हम ऐसा कर लेंगे। तो उसके कथनानुसार ट्रेन नौ बजे गाज़ियाबाद पहुंच गई और उसके बाद धीरे धीरे स्लो होने लगी। सभी सहयात्री मिलकर के उसको डब्बे के गेट पर ला करके खड़ा कर दिया और उसके बाद उस व्यक्ति को कहा गया कि अब आप कूदिए। उस व्यक्ति ने पूरे साहस को जुटाते हुए कूद गया।
जो ही कूदा तो कहा गया था कि आप थोड़ा दौड़ना शुरू कर दीजिएगा। वो जैसे ही कूदा तो काफ़ी तेज़ी से दौड़ने लगा। तो काफ़ी तेज़ी से दौड़ते हुए ट्रेन के अगले डब्बे के गेट तक पहुंच गया। तो, तो अगले डब्बे के गेट पर जो यात्री लोग खड़े थे उनको लगा कि ये बंदा जो दौड़ रहा है ट्रेन को पकड़ने के लिए दौड़ रहा है। तो उन लोगों ने क्या किया, इसका शर्ट पकड़ करके, कोई बाल पकड़ के, कोई कान पकड़ करके उसको ऊपर खींच लिया और ट्रेन पर चढ़ा लिया। और उसके बाद जब ट्रेन पर ट्रेन के अंदर लाने में सफल हो गया सारे यात्री लोग, तो उस यात्री लोगों ने कहा कि भाई साहब आप तो बहुत किस्मत वाले हैं, ये ट्रेन तो गाज़ियाबाद में रुकती ही नहीं है और आपका ट्रेन पकड़ा गया। वो वो व्यक्ति जो था इतने में कहता है कि भाई साहब किस्मत किसी और की अच्छी होगी, हमारे तो किस्मत ही फूटे हुए हैं, हम तो ट्रेन छोड़ने के लिए दौड़ रहे थे और आप लोगों ने ट्रेन हमको पकड़ा दिया। तो ये chutkula कैसा लगा प्लीज़ आप बताइएगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में। Thank you, फिर मिलेंगे एक नए चुटकुले के साथ। धन्यवाद।